भारत में सिक्षकों की या सिक्षा की बहुत पुरानी परंपरा यह हमें विस्व गुरु कहा जाता है अब आप कहेंगे सरी विस्व गुरु का मतलब क्या होता है भारत को विस्व गुरु क्यूं कहा जाता है तो आप एक एक जामपल से समझे हमारे ततकालीन राष्टपती उस समय के 94 में Dr. Sankar Diyal Sarma थे। 1994 में Dr. Sankar Diyal Sarma भारत से अधिकारिक दौरा पर ओमान गया। ओमान की राजधानी मसकत पर जब हमारे राश्टपती डॉक्टर संकar Diyal Sarma का हवाई जहाद लेंड किया तो ओमान के जो किंग थे वहाँ की राजा वो कभी किसी को रिसीब करने एरपोर्ट पर नहीं जाते हैं यह प्रोटोकॉल, प्रोटोकॉल मतलब नियम कानून होता है, किसी देश की राश्टपती वगरा नहीं जाते हैं, जब तक कोई बहुत खास महमान नहीं आ जाता है, और लेकिन वहाँ पर किंग जो है वो प्रोटोकॉल तोड़ दिये, और अमूमन अगर कोई प्रोटोकॉल तोड़ के आता भी है, तो वो रिसीब करने के लिए नीचे खड़ा रहता है, और राश्टपती खुद उतर के आते हैं, लेकिन ओमान के राजा के, यानि ओमान के के साथ ऐसा नहीं हुआ, हमारे डॉक्टर संकर दियाल सर्मा अभी हवाई जाहर में बैठे ही थे, तो ओमान के किंग सीडियों से चड़ कर खुद गये, और डॉक्टर संकर दियाल सर्मा को उनके सीट के पास से जाकर रिसीब करके उन्हें लेकर आये थे, जब ड्राइबर ने उनसे पूछा कि आखिर संकर दियाल सर्मा में ऐसा क्या खास है, जो आपने इतने सारे प्रोटोकॉल्स तोड़ दिये, आज तक किसी राजा या किसी देश के प्रधानमंति राष्टपती को इजट नहीं मिली, ओमान के किंग ने कहा कि जब मैं स्टूडेंट था और भ ये भारत को 20 गुरु कहा जाता था, प्राचीन काल से आज तक बहुत सारे लोग भारत में आते हैं, सिख्छा लेका और बड़े बड़े पोस्ट पर पहुंचे हैं, उसके बाद से अभी तक कई सारे राष्टपती, प्रधानमंतिरी अलग-अलग देशों के ओमान में गए हमारा खरे इंदितरी ये तक कि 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 अमारा गल्ह ध बसुटती है?